नमस्कार, आप देख रहे हैं India News Sports और मैं हूं आपके साथ पवन तिवारी। भारत और England के बीच में 4 अगस्त से जो सीरीज, सीरीज खेली जानी है, test मैच की 5 मैच में की जो सीरीज होगी उसको लेकर एक बड़ा बयान VVS Laxman ने दे दिया है। VVS Laxman ने भारतीय टीम को एक सलाह भी दी है, साथ ही साथ उन्होंने बताया है कि अगर England में भारतीय टीम को जीतना है तो उन्हें एक अच्छा प्रदर्शन करना होगा, बैट्समैन को चलना होगा, जो बैटिंग लाइनअप है उसे बेहतरीन प्रदर्शन करना होगा, क्योंकि भारत के जो बैट्समैन हैं वो England की पिच पर थोड़े से कमज़ोर साबित होते हुए नजर आते हैं। VVS Laxman ने कहा है कि हम 2007 में England के खिलाफ सीरीज़ जीते थे, तब VVS Laxman उस टीम का हिस्सा थे। उन्होंने कहा कि हमारा टॉप ऑर्डर हमेशा से अच्छा प्रदर्शन करता था, हमारे जो ओपनिंग बैट्समैन आते थे वो लोग पिच पर खेलते थे, अच्छा समय लेते थे, स्कोर बनाने में हमारी टीम की मदद किया करते थे। इसके बाद तीसरे नंबर पर RAHUL DRAVID आया करते थे और RAHUL DRAVID हम सभी जानते हैं the wall, RAHUL Dravid गेंदबाजों को परेशान करते हुए पिच पर नजर आते थे। अब VVS Laxman ने कहा है कि भारतीय टीम को अगर इस तरीके का प्रदर्शन दोहराना है, England में जाकर सीरीज जीतनी है, तो उन्हें भी ओपनिंग बैट्समैन के साथ साथ तीसरे नंबर पर बल्लेबाजी करने वाले Cheteshwar Pujara को अच्छा प्रदर्शन करना होगा। उन्होंने कहा कि RAHUL DRAVID की से उन्होंने सीख लेनी चाहिए Cheteshwar Pujara को और उनकी तरह अच्छा प्रदर्शन करना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने भी Cheteshwar Pujara की फॉर्म के बारे में बातचीत की। VVS Laxman ने कहा कि Pujara इस समय में अच्छी फॉर्म में नजर नहीं आ रहे हैं, हालांकि उन जो बैट है वो चलता है जब जो विपक्षी टीम होती है उसे परेशान करता है। ऐसे में Cheteshwar Pujara को पिच पर समय बिताना होगा, साथ ही साथ उन्हें अच्छी तरीके से बैटिंग करनी होगी, उनके बैट से सेंचुरी भी निकल सकती है, लेकिन उन्हें RAHUL DRAVID की तरह पिच को संभल कर सम, समझ कर और गेंदबाजों को परेशान करना होगा, तभी भारतीय टीम एक बड़ा स्कोर कर सकती है और England में सीरीज जीत सकती है। आपकी क्या राय है VVS Laxman की विचारों पर? कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। इस वीडियो को ज़रूर लाइक करें और तमाम अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।